Hello student, welcome to Smart Chemistry. Previous lecture में हमने सुक्रोज को बहुत ही अच्छी तरह से समझ लिया है। हमने प्रीवियस लेक्चर में सुक्रोज की स्ट्रक्चर और प्रॉपर्टी को समझा है। आज के लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं maltose की स्ट्रक्चर और प्रॉपर्टी और साथ ही साथ देखने वाले हैं Lactose की स्ट्रक्चर और प्रॉपर्टी को। तो चलिए शुरू करते हैं। डियर स्टूडेंट, maltose एक disaccharide है। तो disaccharide है, इसका मतलब यह हुआ कि इसका भी फार्मूला ये वही होगा जो सुक्रोज का है, यानी C twelve H twenty two O eleven. तो maltose जो है इसका फॉर्मूला क्या होता है, C twelve H twenty two O eleven. ठीक है, देखिए maltose को माल्ट से हासिल किया जाता है। माल्ट कहते हैं जब सीरियल जो हमारे अनाज होता है, अनाज को जब हम भिगोते हैं और भिगोने के बाद जब हम उसको सुखाते हैं तो हम इसे कहते हैं माल्ट। ठीक है, जर्मिनेटेड सीड्स ये होते हैं। तो ऐसा कार्बोहाइड्रेट जिसे हम माल्ट से हासिल करते हैं, ऐसी शुगर जिसे हम माल्ट से हासिल करते हैं, इसे हम क्या कहते हैं, maltose शुगर कहते हैं। तो जो maltose शुगर है इसे हम किस चीज़ से हासिल करते हैं, जर्मिनेटेड सीड से हासिल करते हैं, जिसकी वजह से इसका नाम पड़ गया है maltose. ठीक है, चलिए अब ये देखते हैं कि जो maltose होता है इसकी स्ट्रक्चर प्रॉपर्टी किस तरह से होती है। देखिए जो maltose होता है वो एक disaccharide है। तो disaccharide है, इसका मतलब ये हुआ कि इसमें दो मोनोसेकेराइड पाए जाते होंगे। Maltose एक disaccharide है, तो disaccharide है इसका मतलब ये हुआ कि दो मोनोसेकेराइड से मिलकर ये बना है। जो दो मोनोसेकेराइड से ये मिलकर बना होता है वो होता है अल्फा डी प्लस glucose और अल्फा डी प्लस glucose, यानी दोनों ही अल्फा डी प्लस glucose होते हैं। जब अल्फा डी प्लस glucose और अल्फा डी प्लस glucose क्या हो गए, एक दूसरे से जुड़ जाएंगे, तो इस जो मॉलिक्यूल हासिल होगा उस मॉलिक्यूल को हम क्या कहेंगे, maltose कहेंगे। ठीक है, ये अल्फा डी प्लस glucose और अल्फा डी प्लस glucose जिस बॉन्ड के जरिए से आपस में जुड़ते हैं इसे हम ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड कहते हैं, इसे हम ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज कहते हैं। और ख़ास तौर से maltose के अंदर जो ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज होती हैं इसे अल्फा वन फोर ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज कहते हैं। इसे अल्फा वन फोर ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज क्यों कहते हैं, इसको भी समझ लीजिए। देखिए क्या होता है, एक glucose का पहले नंबर का कार्बन यानी C1 कार्बन, ठीक है, एक glucose के पहले नंबर का कार्बन और दूसरे glucose के चौथे नंबर का कार्बन यानी फोर्थ नंबर का कार्बन, ठीक है, पहले एक glucose के पहले नंबर का कार्बन या यानी फर्स्ट नंबर का कार्बन और दूसरे glucose के फोर्थ नंबर का कार्बन क्या करते हैं, उसका OH आपस में रिएक्शन करता है, पानी का वाटर मॉलिक्यूल निकल जाता है और वहां लिंकेज तैयार हो जाती है। इसीलिए उस लिंकेज को हम वन फोर ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज कहते हैं। ठीक है, पहले नंबर का कार्बन जो एनोमेरिक कार्बन है, glucose का पहले नंबर का कार्बन और दूसरे glucose का चौथे नंबर का कार्बन क्या करेंगे, आपस में बॉन्डिंग कर लेंगे। ठीक है, कौन सी बॉन्डिंग करेंगे, ग्लाइकोसाइडिक बॉन्डिंग करेंगे और उसी ग्लाइकोसाइडिक बॉन्डिंग को हम क्या कहेंगे, वन फोर ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड। ठीक है, तो maltose के अंदर ये जो अल्फा डी प्लस glucose होते हैं वो कौन सी लिंकेज के जरिए से जुड़े हुए होते हैं, वन फोर ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड के जरिए से, वन फोर ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज के जरिए से वो आपस में जुड़े हुए होते हैं। बोलो बात समझ में आ रही है? ठीक, देखिए मैंने आपको बताया हूं कि जो maltose हैं वो एक disaccharide है। Disaccharide है इसका मतलब ये हुआ कि जब मैं इसका हाइड्रोलिसिस करता हूं, एसिडिक हाइड्रोलिसिस करता हूं, यानी डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड या डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड के साथ इसकी रिएक्शन करवाता हूं, या एक खास एंजाइम जिसे हम माल्टेज एंजाइम कहते हैं उसके साथ जब मैं maltose का अमल करता हूं तो नतीजे में दो मोनोसेकेराइड हासिल होते हैं और वो दोनों मोनोसेकेराइड कौन हो गए, अल्फा डी प्लस glucose और अल्फा डी प्लस glucose. ठीक है, चलिए देखते हैं। देखिए जब मैं मा, सुक्रो maltose लेता हूं यानी C twelve H twenty two O eleven लेता हूं, ठीक है, और इसका हाइड्रोलिसिस करता हूं यानी वाटर के जरिए से इसको तोड़ता हूं, और किसकी मौजूदगी में रिएक्शन करता हूं, एसिड की मौजूदगी में रिएक्शन करता हूं, या कौन से एंजाइम की मौजूदगी में करता हूं, माल्टेज एंजाइम की मौजूदगी में ये वाला हाइड्रोलिसिस करता हूं। तो नतीजे में क्या मिलेगा मुझे, मुझे मिलेगा C six H twelve O six और दूसरा भी होगा C six H twelve O six. ठीक है, दोनों के दोनों कौन हो गए, अल्फा डी प्लस glucose हो गए। ठीक है, तो जो प्रोडक्ट मुझे हासिल हुआ है ये भी glucose है और ये भी glucose है, दोनों के दोनों कौन होते हैं, glucose होते हैं। अल्फा डी प्लस glucose ही दोनों के दोनों मोनोमर होते हैं। बोलो बात समझ में आ गई है? ठीक है, अब चलिए देखते हैं कि अगर आपको पूछ लिया जाए कि maltose का स्ट्रक्चर बनाए तो किस तरह से आप maltose का स्ट्रक्चर बनाओगे। देखिए जैसा कि आप जानते हैं कि maltose दो मोनोसेकेराइड से मिलकर बना है, कौन कौन से, अल्फा डी प्लस glucose और दूसरा भी कौन होता है, अल्फा डी प्लस glucose. यानी आपको अल्फा डी प्लस glucose का स्ट्रक्चर मालूम होना चाहिए। पता है अल्फा डी प्लस glucose जो होता है उसके अंदर OH कहाँ कहाँ होते हैं, नीचे नीचे ऊपर नीचे। चलिए बनाइए उसको। क्या करेंगे हम, हम सबसे पहले क्या करेंगे, पायरानोज स्ट्रक्चर बनाएंगे अल्फा डी प्लस glucose का। इस तरह से हम क्या करेंगे, maltose का एक alpha D plus glucose structure बना लेंगे, ठीक है। इसमें OH OH कहाँ होते हैं ये आपको मालूम है, कहाँ कहाँ होते हैं OH OH बताइए, नीचे नीचे ऊपर नीचे। मतलब ये हुआ कि ये वाला कार्बन का OH कहाँ होगा, नीचे होगा, लेकिन ये पहले नंबर का कार्बन है वो क्या करेगा, रिएक्शन में हिस्सा ले लेगा, बॉन्डिंग में हिस्सा लेगा, इसलिए ये OH को मैं लिखने वाला नहीं हूं। अब बताइए दूसरे नंबर के कार्बन का OH कहाँ होता है, वो भी नीचे होता है, फिर तीसरे का ऊपर होता है और फिर चौथे का नीचे होता है, और यहाँ होता है CH2OH। बाकी सब जगह क्या लगा देते हैं हम, H H H H और H हम लिख देते हैं, ठीक है। ये हो गया हमारा एक अल्फा डी प्लस glucose. अब आपको दूसरा भी क्या बनाना है, सेम ऐसे ही अल्फा डी प्लस glucose आपको बनाना है। तो चलिए बना लीजिए। ये हो गया आपका दूसरा अल्फा डी प्लस glucose का स्ट्रक्चर, ठीक है। इसमें OH कहाँ कहाँ हो गए बताइए, वही नीचे नीचे ऊपर नीचे, ठीक है। तो ये बना लिया मैंने इसका OH नीचे नीचे ऊपर। अब देखिए ये वाला जो कार्बन है, ये वाले कार्बन का OH बॉन्डिंग में हिस्सा लेगा, चौथे नंबर का कार्बन है और चौथे नंबर का कार्बन का OH बॉन्डिंग में हिस्सा ले रहा है, इसलिए मैं ये OH को नहीं बनाऊंगा, ठीक है। फिर उसके बाद मैं क्या लिखूंगा यहाँ CH2OH, ठीक है, और बाकी सब जगह क्या लगा दूंगा, H H H और H। अब ये दोनों जो अल्फा डी प्लस glucose है इनको क्या कर लूंगा मैं, बॉन्डिंग के जरिए से जोड़ दूंगा। और ये जो बॉन्डिंग यहाँ बनी है, ये वाली जो बॉन्डिंग है, जो ईथर लिंकेज यहाँ बनी है, इसे ही मैं कहता हूँ वन फोर ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज। क्यों वन फोर कहा? क्योंकि इसके पहले नंबर का कार्बन का OH ने बॉन्डिंग में हिस्सा लिया है और इसके चौथे नंबर के कार्बन के OH ने बॉन्डिंग में हिस्सा लिया है, इसीलिए इस लिंकेज को मैं क्या कहूंगा, वन फोर ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज कहूंगा। तो ये जो मॉलिक्यूल आपका जो बना है, देखिए यहाँ H रह गया है, मैं लिख लेता हूँ H, ठीक है। तो ये वाला जो मॉलिक्यूल आपको यहाँ मिला है, यही मॉलिक्यूल आपका है maltose. बोलो बात समझ में आई है? अगर नहीं समझ में आई तो आप जो वीडियो है इसको एक बार रिपीट करके देख लें और ये स्ट्रक्चर को याद कर लें, ठीक है। हो सकता है कि आपको एग्जाम में पूछा जाए। डियर स्टूडेंट, maltose एक reducing sugar है क्योंकि इसके पास एक जो aldehyde group होता है वो फ्री होता है रिडक्शन करने के लिए, टॉलेंस रिएजेंट का या कोई दूसरे रिएजेंट का वो रिडक्शन करने के लिए फ्री होता है, जिसकी वजह से maltose एक reducing sugar होती है। चलिए देखते हैं। देखिए ये वाला जो आपका glucose है ये अल्फा डी प्लस glucose और ये वाला भी है आपका अल्फा डी प्लस glucose. इसका ये वाला जो कार्बन है, पहले नंबर का जो कार्बन है वो है आपका एनोमरिक कार्बन, वही है आपका अल्डिहाइड का कार्बन, ठीक है। और ये वाला जो कार्बन है वो तो बॉन्डिंग में जो है पार्टिसिपेट कर लिया है, लेकिन जो दूसरा अल्फा डी प्लस glucose है उसका जो एनोमरिक कार्बन है, जो पहले नंबर का कार्बन है, वो उसका जो का, जो कार्बन है वो है अल्डिहाइड का। ये वाला जो कार्बन है वो कैसा है, फ्री है, ठीक है। और यही एनोमेरिक कार्बन, यही जो है वो अल्डिहाइड का कार्बन है, चूंकि फ्री है, जिसकी वजह से जो हमारी शुगर होती है वो कैसी हो जाती है बताइए, वो हो जाती है reducing sugar. तो जो maltose होता है वो एक reducing sugar होता है, क्योंकि उसका एक एनोमेरिक कार्बन जो होता है वो कैसा होता है, बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं समझ में आ रही है, ठीक है। तो हमने हम अभी तक पढ़ लिया है कि maltose का जब हम रिडक्शन, जब हम maltose का जब हम हाइड्रोलिसिस करते हैं तो कौन से दो मोनोमर हमको हासिल होते हैं, और हमने maltose का स्ट्रक्चर भी देख लिया है, ठीक है। अब हम देखने वाले हैं Lactose के बारे में। देखिए Lactose एक disaccharide है जिसका मॉलिक्यूलर फार्मूला वही होता है, कौन सा, C twelve H twenty two O eleven, ठीक है। देखिए Lactose जो होता है ये Lactose शुगर को milk से, दूध से हासिल किया जाता है। किस चीज से हासिल किया जाता है? दूध से हासिल किया जाता है, और दूध को लैटिन में लैक कहा जाता है, इसीलिए इस शुगर को जो लैक्टो, जो शुगर इस milk से हासिल की जाती है इसे हम Lactose शुगर कहते हैं, ठीक है। तो milk शुगर जो होती है, यानी जो शुगर milk से हासिल की जाती है उसे हम Lactose शुगर कहते हैं। क्यों? क्योंकि जो आ, milk है उसे लैटिन में क्या कहा जाता है, लैक कहा जाता है, LEC लैक कहा जाता है, ठीक है। तो जो Lactose शुगर है वो कहाँ पाई जाती है? दूध के अंदर, ठीक है। इसीलिए Lactose को milk शुगर भी कहा जाता है। चलिए अब देखते हैं कि Lactose का स्ट्रक्चर किस तरह से होता है। देखिए Lactose एक disaccharide है, ठीक है, disaccharide ही हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि इसका फार्मूला क्या होगा, C twelve H twenty two O eleven होगा। अब चूंकि disaccharide है इसका मतलब ये हुआ कि ये दो मोनोमर से मिलकर बना होगा, दो छोटे छोटे मोनोसेकेराइड से मिलकर बना होगा। इसमें दो छोटे छोटे जो मोनोसेकेराइड होते हैं वो होता है बीटा डी प्लस galactose. कौन होता है? बीटा डी प्लस galactose होता है, और होता है बीटा डी प्लस glucose. कौन कौन होता है? बीटा डी प्लस galactose और बीटा डी प्लस glucose. दो दो मोनोमर इसके अंदर जो होते हैं, दो मोनोसेकेराइड जो Lactose के अंदर होते हैं वो होते हैं बीटा डी galactose और बीटा डी glucose, ठीक है। galactose होता है और glucose होता है, और ये दोनों ही किस बॉन्ड से जुड़ते हैं, किस लिंकेज से जुड़ते हैं, ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज के जरिए से आपस में जुड़ते हैं, ठीक है।
क्या होगा अगर आप यहां देखोगे तो galactose का पहले नंबर का कार्बन का OH और glucose के चौथे नंबर के कार्बन का OH, ठीक है, galactose के पहले नंबर का कार्बन का OH और glucose के चौथे नंबर का कार्बन का OH क्या करेंगे, वाटर का मॉलिक्यूल रिलीज कर देंगे और वहां लिंकेज बन जाएगी glucose और galactose के दरमियान। उस लिंकेज को हम कौन सी लिंकेज कहेंगे, वन फोर ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज कहेंगे, ठीक है। क्योंकि दोनों बीटा है इसलिए हम कहेंगे बीटा वन फोर ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज यहाँ तैयार हो जाती है, ठीक है। तो Lactose के अंदर जो galactose और जो glucose होता है उनके दरमियान जो लिंकेज होती है, जो बॉन्डिंग उनके पास होती है हो, होती है वो होती है बीटा वन फोर ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज, ठीक है। वन फोर क्यों होती है, क्योंकि galactose का पहले नंबर का कार्बन और glucose का चौथे नंबर का कार्बन, फोर्थ नंबर का कार्बन क्या करेगा, बॉन्डिंग बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करेगा, जिसकी वजह से इस लिंकेज को हम वन फोर ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज कहेंगे। चलिए अब ये देखते हैं कि Lactose के स्ट्रक्चर को आप किस तरह से ड्रॉ करोगे। अगर आपको क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि Lactose के स्ट्रक्चर को ड्रॉ करें तो आप किस तरह से ड्रॉ करोगे, चलिए देखते हैं। बताइए Lactose के अंदर जो मोनोमर होते हैं वो कौन कौन होता है। एक होता है बीटा डी galactose और एक होता है बीटा डी glucose. देखो जो galactose होता है तो galactose का जो OH होता है, मैं लिख दे आपको बता देता हूं, हम खास तौर से लेने वाले हैं बीटा डी galactose हम लेने वाले हैं, ठीक है। और कौन लेने वाले हैं हम, बीटा बोलिए डी glucose हम लेने वाले हैं, ठीक है। जो galactose होता है इसका OH होता है बीटा डी galactose, हाँ बीटा डी galactose जो होता है उसका OH जो होता है वो आपको बता दूं, इसका OH होता है ऊपर नीचे ऊपर ऊपर, ठीक है। पहले नंबर का कार्बन, दूसरे नंबर का, तीसरे नंबर का, चौथे नंबर का कार्बन, कहां कहां OH होते हैं, ऊपर नीचे ऊपर ऊपर। और जो glucose होता है, glucose के अंदर जो OH होता है वो होता है ऊपर नीचे ऊपर नीचे, ठीक है। अब ये अगर आपको समझ में आ गया होगा, मेरी बात जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूं अगर आपको समझ में आ गई होगी तो बहुत ही आसानी से आप Lactose का स्ट्रक्चर ड्रॉ कर सकते हो। क्या करना है आपको, अब एक आपको बनाना है बीटा डी galactose और आपको बनाना है बीटा डी glucose. चलिए देखते हैं आप क्या करोगे। सबसे पहले इस तरह का पायरानोज स्ट्रक्चर बना लोगे, ठीक है, ये आपका galactose का होगा। galactose में OH कहाँ कहाँ होते हैं, ऊपर नीचे ऊपर ऊपर। अब इसका जो galactose है, galactose का जो पहले नंबर का कार्बन है, ठीक है, ये वाला जो कार्बन है वो बॉन्डिंग में हिस्सा लेने वाला है, तो इसका OH मैं नहीं लिखूंगा। फिर दूसरे नंबर का जो कार्बन होता है वो कहाँ होता है, नीचे होता है, तो मैं लिख लेता हूं नीचे। फिर कहाँ होता है, ऊपर, और फिर कहाँ होता है, ऊपर, ठीक है, ऊपर नीचे ऊपर ऊपर, और फिर कहाँ क्या लिखेंगे हम, C H two O H, और बाकी सब जगह क्या लगा देंगे, H H H H और H। यह है β-D-galactose का स्ट्रक्चर। अब बनाते हैं β-D-glucose का स्ट्रक्चर। बताइए क्या करेंगे आप, वही सेम हम क्या करेंगे, पायरानोज स्ट्रक्चर पहले बना लेंगे, ठीक है, इस तरह से आप पायरानोज स्ट्रक्चर बना लेंगे। इसमें OH OH कहाँ हो गए, ऊपर नीचे ऊपर ऊपर। बीटा डी galactose glucose हम बना रहे हैं, तो glucose के अंदर OH कहाँ हो गए, बीटा डी glucose में OH कहाँ कहाँ हो गए, ऊपर नीचे ऊपर ऊपर, तो बना लीजिए OH। देखिए ऊपर नीचे ऊपर, इसका नीचे होगा, है ना। चौथे नंबर का जो कार्बन है उसका OH कहाँ होगा, ये जो चौथे नंबर का कार्बन है उसका OH कहाँ होगा, नीचे होगा, ठीक है। अब नीचे अब वो बॉन्डिंग में हिस्सा लेगा तो मैं उसको नहीं बनाने वाला हूं, ठीक है। अब हम क्या लिख लेंगे यहां C H two O H, और बाकी सब जगह हम क्या लगा देंगे, H H H और H, ठीक है। अब इसका OH कहाँ था, ऊपर था, और इसका OH कहाँ था, नीचे था, तो इस तरह से इसके दरमियान क्या बन जाएगी, इस तरह की बॉन्डिंग बन जाएगी। और इसी लिंकेज को हम क्या कहेंगे, बीटा वन फोर ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज हम कहेंगे। और ये जो glucose आपका, ये जो स्ट्रक्चर आपका बन गया है, इसी स्ट्रक्चर को हम क्या कहने वाले हैं बताइए, इसी को हम कहते हैं lactose. बोलो बात समझ में आ गई है? उम्मीद करता हूं कि आपको बातें समझ में आ गई। बहुत आसानी से आपको मैं बता रहा हूं, ठीक है। एक ऐसा समझ के चलिए हम Smart Chemistry पढ़ रहे हैं तो स्मार्ट तरीके बता रहा हूं आपको याद करने के। देखिए lactose एक reducing sugar होती है, इसका रीजन आप खुद बता सकते हैं क्योंकि अब आपको समझ में आ गया है। बताइए क्यों जो है lactose एक reducing sugar होगी, बता सकते हैं आप? सोचिए।
जी हाँ, देखिए Lactose जो होता है, क्योंकि इसका जो एक कार्बन होता है, जो एनोमेरिक कार्बन, एक जो glucose है, glucose का एनोमेरिक कार्बन, ये वाला जो कार्बन होता है पहले नंबर का कार्बन, वो फ्री है, वो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं किया है। जबकि galactose के पहले नंबर के कार्बन ने यानी एनोमेरिक कार्बन ने, जो कि किसका है, अल्डिहाइड का है, उसने बॉन्डिंग बनाने में पार्टिसिपेट कर लिया है। लेकिन glucose का ये जो β-D-glucose है, उसका पहले नंबर का कार्बन यानी जो अल्डिहाइड का कार्बन है वो फ्री है, वो बॉन्डिंग में हिस्सा नहीं लिया है, जिसकी वजह से ये कार्बन क्या कर सकता है, reducing प्रॉपर्टी को रिप्रेजेंट कर सकता है, है ना। इसीलिए जो Lactose शुगर होती है वो reducing sugar होती है, क्योंकि इसका एक aldehyde group जो glucose के पास होता है वो फ्री होता है, ठीक है। और उसी की वजह से जो Lactose शुगर होती है वो एक reducing sugar होती है। बोलो बात समझ में आई है? ठीक है। तो आज हमने पढ़ लिया है maltose का स्ट्रक्चर और उसकी प्रॉपर्टी, और साथ ही साथ हमने आज देख लिया है Lactose और उसकी स्ट्रक्चर प्रॉपर्टी को। इस तरह से हमने आज जो है disaccharide को पूरी तरह से ख़त्म कर दिया है। नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं पॉलीसेकेराइड के बारे में। उम्मीद करूंगा कि आप वो लेक्चर को भी बहुत ही अच्छी तरह से समझने की कोशिश करोगे। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। जब तक अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।